पाठ 18 अपठित गद्यांश UNSEEN PASSAGE. अपठित से तात्पर्य है जो पहले न पढ़ा गया हो। जिन गद्य या पद्य खंडों को छात्रों ने पहले पाठ्य पुस्तकों में नहीं पढ़ा है, उन्हें अपठित गद्यांश या पद्यांश कहते हैं। छात्रों को इन गद्यांशों या पद्यांशों को पढ़कर उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं। अपठित गद्यांशों के प्रश्नों के उत्तर देते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। क, गद्यांश या पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए। ख, गद्यांश या पद्यांश के नीचे लिखे प्रश्नों को अच्छी तरह समझकर दिए गए विकल्पों में से उचित विकल्प का चुनाव करना चाहिए। दो, फैशन का अर्थ है प्रचलन या समय के देशकाल और वातावरण के अनुसार की गई साज सज्जा। फैशन युग चेतना के अनुसार बदलता रहता है। वही फैशन अच्छा लगता है जिसमें बदलाव या नवीनता हो, लेकिन उसमें भद्दापन ना हो। फैशन व्यक्तित्व के निखार के लिए होता है, प्रदर्शन या उपभोग की वस्तु बन जाने के लिए कदापि नहीं। जब नारी इस दिशा में सक्रिय होगी तभी वह अपना एवं समाज का भला कर सकने में समर्थ हो सकती है। तीन, मनुष्य को सफलता प्राप्त करने के लिए कठिन परिश्रम करना पड़ता है। हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहने से कुछ नहीं मिलता। श्रम हमारे व्यक्तित्व को संवारता है। श्रम में स्वाभिमान और आत्मविश्वास जैसे गुण आते हैं। सामान्य रूप से श्रम की दो कोटियां हैं। पहला शारीरिक श्रम और दूसरा मानसिक श्रम। शारीरिक श्रम से शरीर स्वस्थ रहता है और मन प्रसन्न रहता है तथा मानसिक श्रम से मनुष्य जीवन में सफलता प्राप्त करता है। चार, समय कभी किसी के लिए नहीं ठहरता। इस संसार में सबसे मूल्यवान है समय। धन को तो परिश्रम करके पुनः कमाया जा सकता है, किंतु बीता हुआ समय पुनः लौटकर नहीं आता। इतिहास गवाह है, जिसने समय का सदुपयोग किया उसे जीवन में सफलता प्राप्त हुई। विद्यार्थी जीवन में समय का और भी अधिक महत्व है। उसके लिए तो समय स्वर्ण से भी अधिक बहुमूल्य होता है। मनोरंजन के नाम पर समय को नष्ट करना स्वयं को धोखा देना है।
धन के द्वारा समय नहीं कमाया जा सकता, किंतु समय का सदुपयोग करके बहुत सा धन कमाया जा सकता है। अपठित पद्यांश के कुछ उदाहरण। एक, मैं मजदूर मुझे देवों की बस्ती से क्या, अगणित बार धरा पर मैंने स्वर्ग बनाए, मेरे पुरुषों ने धरती का रूप संवारा। धरती को सुंदरतम करने की ममता में बिता चुका है कई पीढ़ियां वंश हमारा। और अभी आगे आने वाली सदियों में मेरे वंशज धरती का उद्धार करेंगे। दो, है शौक यही अरमान यही, हम कुछ करके दिखलाएंगे। मरने वाली दुनिया में हम अमरों में नाम लिखाएंगे। जो लोग गरीब भिखारी हैं, जिन पर न किसी की छाया है, हम उनको गले लगाएंगे, हम उनको सुखी बनाएंगे। जो लोग अंधेरे घर में हैं, अपनी ही नहीं नजर में हैं, हम उनके कोने-कोने में उद्यम का दीप जलाएंगे।